बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? Welcome to my channel Cooking and Vlogging. I hope आप सब बहुत अच्छे से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक। आज मैं आपको singhada उबालने और इसे छीलने का बड़ा ही आसान तरीका बताऊंगी। हम singhada उबालते वक्त ये गलती कर देते हैं, जिन गलतियों की वजह से singhada बहुत ही ज़्यादा नरम और अंदर से पिलपिला सा हो जाता है। मैं आपको इसे छीलने का भी बड़ा आसान तरीका बताऊँगी, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा तो आपको सारे स्टेप आसानी से समझ में आ जाएंगे और आपके singhade कभी भी अंदर से गीले और पिलपिले से नहीं होंगे। ये देखिए कितने अच्छे singhade हमारे निकल कर आ रहे हैं। तो फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने लिए हैं पौना किलो singhade. तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि हमें singhade किस तरह का लेना चाहिए। तो singhada हमें साइज़ में बड़ा लेना चाहिए और इसे हम टच करके दबा कर देखें कि ये अंदर से कड़क हो, ये नरम नहीं होना चाहिए। जैसे हम दबा कर देखें तो अंदर से भी कड़क हो, अंदर से नरम होगा तो ये पिलपिला सा होगा, ये ख़राब होगा और ये उबालने के बाद अच्छा नहीं लगेगा। तो हमें दबा कर देखना है, ये singhada कड़क होना चाहिए और साइज़ में ज़रा बड़े होने चाहिए। और मैं इसे धो लूँगी, दो पानी से धोकर साफ़ करके इसे रख लूँगी। तो ये देखिए मैंने इसे धोकर साफ़ करके रख ली हूँ। और अब मैं लूँगी एक कुकर और कुकर में मैं डालूँगी एक गिलास पानी। तो यहाँ पर बहुत बड़ा गिलास पानी नहीं डालना है, हमें एक छोटे गिलास पानी डाल देना है। और अब इसके ऊपर मैं रख दूँगी एक कटोरी और इसके ऊपर मैं रखूँगी स्टैंड। फिर उसके ऊपर हम कोई छन्ना रख देंगे, या आपके पास स्टीमर वाला बर्तन है तो आप उसे रख दें। फिर उसके ऊपर मैं रख दूँगी सारे singhade. और यहाँ पर मैंने टू टीस्पून नमक डाल दूँगी ताकि हल्का सा singhada हमारा नमकीन लगे, जो ज़्यादा टेस्ट में अच्छा लगता है। और अब मैंने इसे ढक्कन लगा दिया है। ढक्कन लगाने के बाद इसमें दो सीटी आने का वेट करेंगे। जैसे ही दो सीटी आएगी हम गैस बंद कर देंगे। दो सीटी लेने के बाद गैस को हमें फ़ौरन बंद कर देना है। तो यहाँ पर मैंने गैस को बंद कर दिया और हमें कुकर का ढक्कन लगे रहने देना है। कुकर का ढक्कन हम ओपन नहीं करेंगे। पंद्रह से बीस मिनट के बाद जब इसकी सारी एयर खुद से रिलीज़ हो जाएगी उसके बाद हम कुकर के ढक्कन को खोलेंगे। अब कुकर भी अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो ये देखिए मैंने अब कुकर का ढक्कन खोल लिया है और इसमें से एक एक करके सारे singhade में एक बर्तन में निकाल लूँगी। तो ये देखिए ये कितना अच्छा singhada boil होकर निकल आया है। तो ये singhada अंदर से बहुत अच्छा बॉईल हुआ, अंदर से कच्चा भी नहीं और अच्छा बॉईल हो गया है और पिलपिला भी नहीं हुआ। जब हम पानी में डालकर इसे उबालते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा अंदर से पिलपिला हो जाता है। और ये देखिए ये छीलने का बड़ा आसान तरीका है। ये जो singhada अंदर से पूरा अक्खा निकल आता है। आप बीच में से भी कट करके इसे निकाल सकते हैं, जिसकी आधी आधी बीज निकल आती है। इस तरह से अगर आप कट करते हैं singhade को तो पूरा अक्खा singhada निकल आता है।
ये singhada खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी होता ही है और इसके बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स भी होते हैं और ये सर्दी में थोड़े वक्त के लिए आता है तो आप इसे ज़रूर खाया करें क्योंकि इसके बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट हैं। और इस तरह से boild करेंगे तो आपको singhada और भी ज़्यादा पसंद आएगा और कट करने का भी बड़ा आसान तरीका है जो मैंने बता दिया आपको वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।